So hey guys, bodybuilding updated में आप सभी लोगों का स्वागत है। एंड Bodybuilding की दुनिया से जुड़े बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड लेटेस्ट अपडेट लेके मैं आप सभी लोगों के लिए आ चुका हूं। सो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर से प्रेस कर लेना। एंड now guys, अब बढ़ते हैं आज को अपनी पहली अपडेट की तरफ, जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं अपने राजा अजीत भाई के बारे में। तो राजा अजीत भाई के साइड से उनके जो प्रेजेंट टाइम का फिजिक अपडेट है वो गाइस वो शेयर करते हैं, जिसमें कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग उनकी चेस्ट देख सकते हो, जिसमें कि काफ़ी ज़्यादा पहले के मुकाबले आप लोग को फुलनेस यहाँ पे देखने को मिलेगी। ऑल्सो शोल्डर भी एक अच्छे खासे फ्रेम में आप लोग को देखने को मिलेंगे, जो उनका कैची फ्रेम बन रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। एंड ऑल्सो यहाँ पे उनकी जो बेस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मॉलर आप लोग को देखने को मिलेगी। एंड उनका जो एब्डोमिनल एरिया है तो पहले से ज़्यादा और भी शार्प हो चुका है। एंड हम लोग को आने वाले टाइम के अंदर उनके जो एप्स हैं वो डीप एप्स एंड ऑब्लिक्स हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल आप लोग क्या रिएक्शन है एंड आप लोग का थॉट्स एंड ओपिनियंस हैं अपने राजा जीत भाई की इस फिजिक को लेके कमेंट करके बता देना। फिलहाल अभी राजा जीत भाई तो कॉम्पीट करने वाले हैं भारत प्रो शो के अंदर, सो let's see कैसा परफॉर्मेंस बुक करते हैं दिल्ली में आके। एंड I के अपडेट्स भी आप लोग को मिलते रहेंगे। फिलहाल अब हम लोग बढ़ते हैं आज को अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं Lovepreet सिंह भाई के बारे में। तो Lovepreet सिंह भाई के भी साइड से आफ्टर अ लॉन्ग टाइम उनका जो प्रेजेंट टाइम का फिजिक अपडेट है वो गाइस आउट हो चुका है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे Lovepreet सिंह भाई को देख सकते हो, उन्होंने कुछ पाउंड ऑफ मसल अपने बॉडी फ्रेम पे ऐड कर लिया है, जो कि थोड़ी सी नीड भी थी। एंड जब उन्होंने ताइवान प्रो शो के अंदर कॉम्पीट किया था तब वो जजेस ने भी उनको जो सेशन दिया था। फिलहाल में यहाँ पे एक अच्छा खासा फ्रेम आप लोग को देखने को मिलेगा Lovepreet सिंह भाई के साथ में। एंड ऑल्सो गाइस आप लोग देख सकते हो एक अच्छे खासे डीप एप्स अपने Lovepreet सिंह भाई के, जो कि गाइस उनका ऑब्वियसली स्टार्टिंग से ही उनका स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट रहा है, जो कि उनके एप्स एंड उनके obliques. So let's see guys वो भी दिल्ली प्रो शो के स्टेज पर हम लोग को देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम के अंदर। तो let's see guys आखिरकार वो कैसे परफॉर्मेंस करते हैं। लेकिन फिलहाल में गाइस ये है कि बहुत जल्दी हम लोग को Lovepreet सिंह भाई Mr Olympia की स्टेज पर भी देखने के लिए मिल सकते हैं। फिलहाल अब हम लोग बढ़ते हैं गाइस आज को अपनी नेक्स्ट सबसे बड़ी अपडेट की तरफ, जो कि होने वाली है Manoj Sarangapani भाई के बारे में। तो Manoj Sarangapani भाई की साइड से after a long long time guys उनका जो प्रेजेंट टाइम का फिजिक अपडेट है वो गाइस आउट हो चुका है। यहाँ पे वो अपने सबसे भारी वेट के साथ में आप लोग को नज़र आएंगे। यहाँ पे आप लोग उनके क्वार्ट्स देख सकते हो, लिटरली काफ़ी ज़्यादा साइज अभी अपने Manoj Sarangapani भाई ने अपनी लेग्स के अंदर भी ऐड कर लिया है। एड क्वार्ट्स तो आप लोग देख सकते हो कितने ज़्यादा पहले के मुकाबले विगर दिखाई दे रहे हैं। जैसे आप लोग को पता होगा कि उन्होंने क्लासिक फिजिक डिवीजन से स्विच करके ओपन Bodybuilding डिवीजन में अभी आने का फैसला किया है। बात करें अपर बॉडी की, तो गाइज पहले के मुकाबले अपर बॉडी भी लिटरली काफ़ी ज़्यादा ह्यूज लग रही है। आप लोग उनको लेट्स का साइज़ देख सकते हो, आप लोग उनके बाइसेप्स, फोर आर्म्स लिटरली काफ़ी ज़्यादा ह्यूज लग रहे हैं अभी फिलहाल में अपने Manoj Sarangapani भाई। एंड गाइज अगर मैं आप सभी लोगों से बोलूं कि गाइज ये तो सिर्फ एक ट्रेजर है एंड आने वाले टाइम्स के अंदर अपने Manoj Sarangapani भाई और भी ज़्यादा ह्यूज एंड बिगर आप लोग को होते हुए नजर आएंगे धीरे धीरे। तो लिटरली ये बहुत ही शॉकिंग चीज़ रहने वाली है, क्योंकि अभी वो इतने ह्यूज हैं तो आगे जाके और कितने ज़्यादा ह्यूज होंगे। लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ पे एक फनी मोमेंट शेयर करने वाला हूँ। तो गाइस जब मैंने अपने Manoj Sarangapani भाई की फिजिक देखी थी जो उन्होंने लगाया था, तो लिटरली मेरे को सबसे पहले तो लगा ये अपने Bodybuilding इनसाइडर भाई है एंड मैं शॉक्ड हो गया लिटरली। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो भाई कितने ज़्यादा सिमिलर दिखाई दे रहे हैं जो अपने Manoj Sarangapani भाई की बियर्ड है एंड Bodybuilding इनसाइडर भाई की बियर्ड है, लिटरली एक से दिखाई दे रही है। बाकी गाइस इसको फनी वे में लेना, ये कोई कंपेरिजन नहीं था। अगर आप लोग सोचो कि भाई ये ऐसा कैसा कंपेरिजन कर दिया आपने, तो ये कोई कंपेरिजन नहीं था, आप लोग इसको फनी वे में लेना। फिलहाल अब हम लोग बढ़ते हैं आज को अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर्स एंड उनकी न्यूज़ रिगार्डिंग, जिसमें हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं Nick Walker के बारे में। तो Nick Walker की साइड से गाइज उनका जो प्रेजेंट टाइम का फिजिक अपडेट है वो गाइज वो आउट कर देते हैं। फिलहाल ये जो अपडेट जो शेयर करते हैं सारे के सारे देख के भाई ये शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि फ़िलहाल में Nick Walker पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा ह्यूज दिखाई दे रहे हैं। एंड गाइज एक अच्छा खासा गुड क्वालिटी मसल मास वो ऐड करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें कि आप लोग देख सकते हो उनकी बेस्ट भी पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल है। एंड Nick Walker में ये हमेशा से गुड क्वालिटी रही है, चाहे वो कितना भी मसल मास ऐड कर लें, लेकिन उन पे की जो बेस्ट कंट्रोल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है, rather than other body builder के वो ह्यूज हो जाते हैं तो बेस्ट कंट्रोल ही खो देते हैं। तो लिटरली गाइज Nick Walker फिलहाल में आने वाले new York pro show के अंदर डायरेक्टली थ्रेट दे रहे हैं कि इस बार मैं साइज़ के साथ साथ आ रहा हूँ, कहीं ये मत सोचना कि बस कंडीशनिंग लेके आऊँगा, इस बार साइज़ प्लस कंडीशनिंग दोनों को लेके आ रहा हूँ एंड आपको वन साइड लिए हराऊंगा। तो फिलहाल ऐसा कुछ नज़र आ रहे हैं अपने Nick Walker. तो गाइस आप लोग का थॉट्स एंड ओपिनियन है कि Nick Walker New York pro show के अंदर जैसे उन्होंने कॉम्पीट करने के लिए बोला है, क्या प्लेसिंग या कैसा पैकेज लेके आ सकते हैं, क्या थॉट्स हैं, क्या लगता है आप लोग को, कमेंट करके बताना। फिलहाल अब हम लोग बढ़ते हैं आज को अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं गुड वीटो के बारे में। तो गुड वीटो के भी साइड से गाइज एक और उनकी जो प्रेजेंट टाइम की फिजिक अपडेट है वो गाइज शेयर करते हैं, जिसमें कि वो कंप्लीट फिजिक अपडेट शेयर कर देते हैं। आप लोग देख सकते हो फर्स्ट ऑफ ऑल उनके जो लेग्स हैं पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा श्रेडेड एंड काफ़ी ज़्यादा ह्यूज आप लोग को देखने को मिलेंगे। उनकी काफ्स मसल वो भी गाइज आप लोग को पहले के मुकाबले बिगर यहाँ पे दिखाई देगी। बात करें गाइज उनके अपर बॉडी की, शोल्डर आप लोग देख सकते हो एक अच्छा खासा साइज इन राउंड शेप में आप लोग को नजर आएंगे। एंड ऑल्सो गाइज जो बीच में प्रॉब्लम आ रही थी गुड वीटो को कि उनका कट निकल आया था, लेकिन अभी वो प्रॉब्लम भी रिजॉल्व होती हुई हम लोग को नजर आ रही है। एंड यहाँ पे उनका जो कट है वो परफेक्टली यहाँ पे दिखाई दे रहा है, वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम आप लोग को देखने को नहीं मिलेगी, जिसका मतलब है कि आने वाले टाइम के अंदर वो एक अच्छा खासा पैकेज लेके एंड Mr Olympia के क्वालिफिकेशन ले लेंगे। And good Vito and Nick Walker दोनों में एक बहुत बड़ी सिमिलरिटी रही थी प्रीवियस ईयर, दोनों ने अपने अपने शो की प्रेप स्टार्ट करी एंड नियर बाई शो पहुंच के वो शो ही कॉम्पीट नहीं कर पाए। आप लोग जानते होंगे कि Nick Walker को तो एक दो दिन पहले ही उनकी हैमस्ट्रिंग इंजरी हो गई थी, जिसकी वजह से Mr Olympia वो Mr Olympia से दो दिन पहले क्वाइट कर देते हैं। एंड गुड वीटो की आप लोग को पता ही होगा कि वो उनको वीज़ा प्रॉब्लम हो गई थी, जिसकी वजह से वो कॉम्पीट नहीं कर पाए। तो गाइस बहुत बड़ी सिमिलरिटी रही थी प्रीवियस ईयर, लेकिन इस बार दोनों हम लोग को अपने अपने शो के अंदर कॉम्पीट करते हुए नजर आएंगे एंड एक अच्छा खासा कॉम्पिटिशन एंड एक अच्छा खासा पैकेज के साथ में नजर आएंगे। फिलहाल आज के लिए तो गाइस इतनी अपडेट्स थे। अगर चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर से प्रेस कर लेना। एंड मैं मिलता हूं आप सभी लोग से नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye guys and take care all.